चलें, अपने रूम की खूबसूरती बढ़ाने के लिए हम बनाते हैं कुछ अमेजिंग सा। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे और अपनी लाइफ मज़े से गुजार रहे होंगे। तो गाइस, सबसे पहले चैनल को subscribe कर दो, video को like कर देना, comment एंड share करना तो बिल्कुल भी ना भूलना। और हाँ, don't forget to press the bell icon ताकि हर आने वाली नई video का नोटिफिकेशन टाइम पे मिलता रहे। और गाइस हाँ, जो पीछे आ रहा है ना साउंड, उसको आज इग्नोर कर दो क्योंकि हमारे घर में बहुत सारे गेस्ट आए हुए हैं, विंटर वेकेशन चल रही है ना, इसलिए हम सब बहुत इंजॉय कर रहे हैं। लेकिन इन इन सब में मुझे थोड़ा video बनाना, उसको वॉइस ओवर करके अपलोड करना थोड़ा मुश्किल लग रहा है। लेकिन मैंने सोचा आज तो बस आवाज़ें आती रहे, मैं video voice over करके अपलोड कर ही दूँगी। तो गाइस, हम बना रहे हैं खूबसूरत सा प्लांट जो कि आप लोगों को थंबनेल से आइडिया हो ही गया होगा। तो उसके लिए मैंने ले ली है कुछ प्लास्टिक शीट्स से, बहुत आम सी शीट्स हैं ये, आप लोग कहीं से भी स्टेशनरी शॉप से ले सकते हैं। तो उसको सबसे पहले हमने किसी भी अच्छे leaf की शेप में कट कर लेना है और उसके बाद उसको अंदर से मज़ीद उसकी शेप देने के लिए हम मैंने तो वो जो परकार होती है ज्योमेट्री बॉक्स में, उसके साथ उसको शेप दे दी है। आप किसी भी और चीज़ के साथ दे सकते हैं। Then हमने उस पर वाइट कलर किया ताकि उस पर जो हमने ग्रीन कलर करना है वो अच्छे से आए, उसका जो बेस हो वो अच्छा हो। तो पहले हमने एक साइड पे वाइट कलर किया, उसको ड्राई किया, then दूसरी साइड पे वाइट कलर किया, उसको ड्रायर की हेल्प के साथ ड्राई किया। उसके बाद मैंने ग्रीन और येलो कलर को मिक्स किया। जो कलर मुझे चाहिए था वो ग्रीन और येलो कलर को मिक्स करने से आना था। फिर इसको कलर को हमने पत्ते के ऊपर अप्लाई करके उसके बाद उसको ड्राई किया और ये ऐसे ड्राई हो गया जैसे सर्दियों में हमारी स्किन ड्राई हो जाती है, हाथ और पाँव की स्किन कितनी बुरी ड्राई हो जाती है, हर टाइम लोशन लगाना पड़ता है। खैर गाइस, ये सब तो चलता रहेगा। इसमें अब हम लोगों ने ऐड कर दे, ऐड कर देनी है कुछ डिटेल्स। हमेशा जब मैं वॉइस ओवर करती हूँ तो आधे अल्फाज में अपने भूल जाती हूँ और कुछ जो है कुछ अल्फाज मेरे मुंह के साथ ही चिपके रह जाते हैं। तो इस ये जो हमने पैरेट कलर लिया है इसके साथ हम इसमें कुछ डिटेल ऐड कर देंगे। हमेशा एक और चीज़ भी होती है मेरे साथ, जब मैं video ना बना रही हूँ और कोई काम कर रही हूँ तो मुझसे ज़्यादा अच्छे से हो जाता है। जब video बन रही हो और जो काम मैंने करना हो तो वो मुझसे इतने अच्छे से नहीं होता। जैसे पहले मैंने पत्ते के पहले वाले पत्ते में डिटेल दी वो उतनी अच्छी नहीं थी, फिर मैंने दोबारा से दी और अब ये वाले जो हैं ये मुझे ज़्यादा अच्छी लग रही हैं। तो उसके बाद इसको मज़ीद एलिगेंट बनाने के लिए और थोड़ी ओरिजिनल लुक भी तो आए, इसके लिए मैंने इसके दरमियान में ग्रीन लाइन लगा दी है और इसके साथ इसकी खूबसूरती और बढ़ गई है। तो बातों ही बातों में मुझे याद आया कि आप लोग comment बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना कि आप लोगों का फेवरेट प्लांट कौन सा है और क्या आप लोगों ने भी घर में प्लांट्स रखे हुए हैं।
और अगर आप लोगों को अपना रूम बहुत ज़्यादा पसंद है, जिस तरह मुझे है, उसको मैं डेली कुछ ना कुछ उसमें न्यू ऐड करती रहती हूँ ताकि उसकी खूबसूरती बढ़ती रहे और मेरा उस कमरे में हमेशा दिल लगा रहे। तो क्या आप लोग भी ऐसा करते हैं? मुझे comment बॉक्स में ज़रूर बताना। तो बस गाइस, हमारे ऑलमोस्ट लीफ जो हैं वो सारे रेडी हो गए हैं। इन, इसके ऊपर हमने लगा दी है वार्निशिंग ताकि इसमें थोड़ी शाइनिंग आ जाए और थोड़ा जिस तरह का हम बाज़ार से लेके आते हैं artificialplant वैसी लुक आए। तो ये जो मैंने स्टिक्स थी ये मैंने ऑनलाइन मंगवाई थी दराज से, लेकिन ये इनकी जो लेंथ है वो थोड़ी छोटी थी, तो मैंने, मेरे पास जो वायर थी मैंने पहले वो कट कर ली। ये अपने जो लीफ है उसकी शेप के हिसाब से कट करके पहले मैंने वो लगा दी। उसके बाद ये जो स्टिक्स थी फिर इनको मैंने ग्लूगन की हेल्प के साथ लगा दिया। फिर ये जो मैंने यहाँ पे वेज लिया है, ये कोई वेज नहीं है, ये मैंने एक स्टेशनरी शॉप से मंगवाया है। इसमें बच्चों के खाने के लिए कुछ चीज़ें रखी होती हैं। काफ़ी खाली, मतलब ये खाली हो गया था और मतलब ये एक वेस्ट चीज़ थी। इसमें से मैंने ऊपर से कवर निकाल के इसके अंदर मैंने फॉर्म रखा और टन हेयर्स द फाइनल लुक. हमारा खूबसूरत सा ब्यूटीफुल सा artificialplant रेडी हो गया है। अगर आप लोगों को video अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को subscribe कर दें, video को like कर दें, share कर दें, comment कर दें और अपना ख्याल रखें।